वेलकम to Marvel future fight Hindi India. तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर एक इमेज निकल के आई है जो कि एक बंदे ने मुझे सेंड किया। वो बंदा कौन है उसके मैं डिटेल तो नहीं दूंगा, लेकिन उसने सेंड किया ये इंपॉर्टेंट है, और क्या सेंड किया वो इंपॉर्टेंट है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के जल्दी शुरू करते हैं, topic पे बात करते हैं। तो यहाँ पर आपको दिख ही रहा होगा कि जो ब्लैक सूट आया है ब्लैक विडो का, उसके यहाँ पर स्किल्स जो है वो ऊपर के वाले हैं, मतलब जिसमें लाइटनिंग डैमेज है, यानी थॉर वाले स्किल्स। अब मैं इसे कंपेयर करूँगा थॉर से, तो इसके अंदर ऐसे ऐसे स्किल्स है जो थॉर के पास में ऑलरेडी होने चाहिए थे। उसके skill three, skill four, skill five में वो extra damage, extra lightning damage, extra lightning shocks और टाइमिंग के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा एरिया कवर करने वाले होने चाहिए थे, जिस वजह से थॉर का वो थोड़ा और पावर लेवल थोड़ा और ऊपर की तरफ आ गया रहता अगर ऐसा होता तो। लेकिन यहाँ पर ब्लैक विडो थॉर के मामले में या थॉर के लाइटनिंग के मामले में थोड़ा बाजी मार जाती है। इसके लाइटनिंग डैमेज थॉर के लाइटनिंग डैमेज से काफ़ी गुना, कई गुना ज़्यादा बेटर मुझे एनिमेशन लगा और वेरी इंटरेस्टिंग, जो कि थॉर का एक अगला काम था। अभी मैं थॉर रैग्नारोक कल मैंने देखा और एवेंजर्स एंड गेम देखा मैंने कल मोबाइल पे। इतना एक एक सीन आराम आराम से देख रहा था, एनालिसिस किया मैंने। मुझे कई जगह ऐसा लगा कि थॉर को जितना मूवी में कमज़ोर दिखाया गया है ठीक वैसा ही कमज़ोर गेम में रखा गया है, मतलब सेम, मतलब उसको अपनी पूरी पोटेंशियल और पावर अनलॉक करने का मौका ही नहीं मिला या दिया ही नहीं, ऐसा हुआ है। तो सेम वैसा ही गेम में हुआ है। तो यहाँ पर भी उसका कहीं ना कहीं हमें थॉर लव एंड थंडर यानी थॉर फोर के टाइम पे उसका फुल पोटेंशियल देखने को मिलेगा। अब केविन फाइगी ये वो और क्या नाम था उसका थॉर थ्री का डायरेक्टर का, आ, भूल गया मैं, मेरे पास कल ही कल ही मैंने सुना था नाम, क्या नाम था यार, केविन फाइगी तो मार्वल के हेड है, वो नहीं, आ, क्या नाम था थॉर थ्री का डायरेक्टर, जाने दो ठीक है, नाम बाद में आ जाएगा तो बोल दूंगा। तो जब तक नाम याद नहीं आता तब तक आगे की बात करते हैं। तो मुद्दे की बात ये, देखते अभी क्या होता है थॉर फोर में। तो अभी यहाँ पर मुद्दे की बात यह है कि ब्लैक विडो का जो वाइट वाला सूट है उसके यहाँ पे स्किल्स कुछ लीक निकल के आए हैं। तो यहाँ पर एक वाइट लात मारते हुए वाइट यूनिफॉर्म के साथ में ब्लैक विडो का, यहाँ पर देखो स्किल वन का जो इमेज आइकॉन है ना उसके बाजू वाला उसमें देखो लात लिखी है, मतलब लात ऐसे दिखाई है, पैर दिखाया है, जो डॉच करते हुए हमें शायद उसमें स्किल्स में हो, जैसे ऊपर वाले स्किल्स में ब्लैक विडो उल्टी होके गोल घूम रही है, तो ठीक उसी तरीके से यहाँ पर पैरों के ज़रिए कुछ उल्टा वगैरह ऐसा एनिमेशन होगा। उसके बाद में सेकंड एनिमेशन, सेकंड एनिमेशन में ऊपर वाले जो यूनिफॉर्म ब्लैक यूनिफॉर्म अगर उस पर हम लोग ध्यान दें, गौर करें तो वहाँ पर ब्लैक विडो लाइटनिंग स्ट्राइक कर रही है, लाइटनिंग डैमेज कर रही है अपने वो क्या उसका वेपन पता नहीं, उसके अंदर से लाइटनिंग डैमेज कर रही है। और नीचे वाले इसमें गन फायर कर रही है, कुछ दो पैर ऐसे गैप में रख के और गन से शूट कर दिया। तो ये एनिमेशन थोड़ा बेटर होने वाला ऐसा मुझे लग रहा है। अब देखते हैं इसमें क्या है, क्या फ़र्क निकलता है दोनों में से। वैसे जो मुझे ज़्यादा बेटर लगेगा, जो ज़्यादा डैमेजेबल लगेगा, एनिमेशन अच्छा होगा, परफॉर्मेंस बेटर रहेगा, वो मैं परचेस करूँगा। लेकिन अभी नहीं, टाइम के साथ देखूँगा, तो वेट करूँगा मैं और पेशेंस और धैर्य बना के रखूँगा। उसके बाद में skill number three, skill number three का यहाँ पर ब्लैक उड़ेगा। स्किल नंबर थ्री ब्लैक सूट का देखो, यहाँ पर वो तीसरे स्किल्स में कुछ एनिमेशन दिखा हुआ है कि राउंड घूम रही है, यानी डॉच कर रही है और अटैकिंग भी कर रही है। तो यहाँ पर वाइट वाले सूट में सेम ऐसा ही है, लेकिन यहाँ पर इसका जो बैक साइड है वो दिखाया गया है, ऊपर वाले सूट में फ्रंट साइड है। तो यहाँ पर भी इसका कुछ एनिमेशन होगा डॉज वाला। उसके बाद में स्किल फोर की तरफ बढ़ते, स्किल फोर में ब्लैक सूट में यहाँ पर ये लाइटनिंग डैमेज कर रही है अपोनेंट के ऊपर कुछ डंडे से, ऐसा उसके एनिमेशन दिखाया गया। अगर मैं उसको जूम करूँ तो यहाँ आपको कुछ ऐसा ही दिखेगा कि वो सामने वाले अपोनेंट पे लाइटनिंग डैमेज कर रही है स्टिक से। अब उसके यहाँ पर देखते हैं नीचे वाला वाइट यूनिफॉर्म में, वाइट यूनिफॉर्म में सेम वैसे ही कर रही है और ऐसा लग रहा है कि इसने जंप किया हुआ है, जंप करते समय उसने लाइटनिंग डैमेज अपोनेंट की तरफ स्टिक से थ्रो किया है। तो देखते हैं दोनों में से कौन सा यूनिफॉर्म का बेटर एनिमेशन स्किल्स और डैमेज देखने को मिलता है। अभी टाइम है। उसके बाद में यहाँ पर हेलीकॉप्टर शॉट है ब्लैक यूनिफॉर्म में, ऊपर देखो वहाँ पर स्किल फाइव है, वहाँ पर हेलीकॉप्टर शॉट है, हेलीकॉप्टर दिख रहा है जैसे डेडपुल का था वैसा ही उसका है, थोड़ा बहुत सेम है, थोड़ा बहुत। उसके बाद में नीचे वाइट वाली यूनिफॉर्म में यहाँ पर उसने एक्स मारा हुआ है और यहाँ पर वाइट यूनिफॉर्म में ज़मीन पे स्टिक करके अपने पावर लेवल को इंक्रीज करिए, ऐसा कुछ एनिमेशन वहाँ पर दिख रहा है। मैं अंदाज़ा लगा रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट कन्फर्म या ट्रू वो बात नहीं बोल रहा हूँ, मैं अंदाज़ा लगा रहा हूँ, एक आइडिया बोल रहा हूँ। तो यहाँ पर वो स्किल नंबर दिख रहा है वाइट यूनिफॉर्म में। अब देखना यह है कि दोनों में से सबसे ज़्यादा हीट डैमेज और एनिमेशन बेटर परफॉर्मेंस ड्यूरेबिलिटी किस यूनिफॉर्म की होती है। जिस यूनिफॉर्म में ब्लैक विडो अच्छे से खेली, अच्छे से डैमेज डील करेगी और स्टेजेस में ज़्यादा से ज़्यादा समय तक जिंदा रहेगी और अच्छे से परफॉर्मेंस देंगी, मतलब अच्छे से परफॉर्मेंस देंगी, वो यूनिफॉर्म बेस्ट यूनिफॉर्म होगा और उस यूनिफॉर्म को मैं परचेस करूँगा पक्का। एक पॉइंट और नीचे में लिखा हुआ है Yelena Belova unreveals awakening skill icon, तो यहाँ पर उसको स्किल सिक्स भी देने वाले। चलो कोई बात नहीं, चलता है।
Skills one zero two two one nine zero zero one red room reunion, तो यहाँ पर इसका लिखा हुआ है रीयूनियन। देखते हैं अभी येलेना बेलोवा कैसी दिखती है। तो वैसे वो देखने में तो ज़्यादा कुछ खास नहीं लगी, लेकिन उसका जो दूसरा रूप है, जो ब्लैक विडो के मूवी में जो उसका रूप है, वो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा। तो मुद्दे की बात यही थी, और कुछ इससे कुछ अगर रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलती है या कोई भी चीज़ लीक निकल के आती है तो मैं ज़रूर इन्फॉर्म करूँगा। फिलहाल अभी आप लोग ये इमेज देख के एंजॉय करो। तो आज के लिए बस इतना ही। तो please like share subscribe and thank you. हाँ, एक चीज़ और, एक और चीज़, आ, कुछ लोग पूछ रहे थे, उसका आंसर दे देता हूँ मैं। आ, भाई टास्क मास्टर का यूनिफॉर्म परचेस करना है क्या? आ, मैं रिकमेंड करूँगा हाँ अभी के लिए कर लो, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि उसका और एक यूनिफॉर्म आएगा टास्क मास्टर का। पॉसिबल तो नहीं है, वो एक यूनिफॉर्म से चल जाएगा। उसके अंदर सुपर विलन टाइप डैमेज भी है, स्किल्स एनिमेशन बेटर है, उसके जो बोनस दिए गए, जो बफ दिए गए वो भी काफ़ी अच्छे हैं। तो मेरे हिसाब से यूनिफॉर्म परचेस कर लेना चाहिए टास्क मास्टर का। और जो ब्लैक पैंथर और जो सॉरी ब्लैक विडो और जो रेड गार्डियन का यूनिफॉर्म है उसको थोड़ा पेंडिंग रखो, फिलहाल अभी परचेस मत करो। देखते हैं उसका कुछ और सेकंड अपडेट आने के बाद में अगर उसे यूनिफॉर्म सेल आता है, ये सीधी सी बात है ये लोग देंगी, तो उसमें देखते हैं अगर कम में मिल जाए तो अच्छा रहेगा, तो उसी का वेट करते थोड़ा बहुत। और सब्र रखो, गड़बड़ मत करो, जल्दबाजी मत करो, आराम से सोच के समझ के लो, ठीक है। जैसे यहाँ पर हमने जल्दबाजी नहीं की, मैंने ब्लैक विडो का यूनिफॉर्म परचेस नहीं किया, तो आज मैं फ़ायदे में हूँ। अब मेरे पास दो यूनिफॉर्म में से किसी एक यूनिफॉर्म को चूज़ करने का मौका है, तो ये सब थोड़ा सोच समझ के और धैर्य से करो, जल्दबाजी मत करो, आराम से सोचो, टाइम ही टाइम है मेरे पास। अगर एक यूनिफॉर्म सेल जाता है तो दूसरा भी आएगा, थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन आएगा। तब तक तुम लोग क्रिस्टल इंक्रीज करो, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। तो please like share subscribe and thank you.